दोस्तों आप देख सकते हैं ये बहुत ही शानदार खिलते हुए अपनी खूबसूरती और अपनी सुगंध बिखरते हुए ये गेंदा फूल है और ये ऑरेंज कलर का है। और दोस्तों मुझे तो बहुत ही शानदार, बहुत ही लुभावने लग रहा है और मैं आप लोगों से भी उम्मीद करूंगा या निश्चित तौर पर आपको भी ये बहुत ही खूबसूरत, मनमोहक, आकर्षक और लुभावने लगेंगे, क्योंकि इस प्रकार की जो फूलों की खेती है आम आदमी नहीं कर पाता दोस्तों, क्योंकि उन्हें आ, इसकी खेती से संबंधित जानकारी नहीं होती है। और ये जो जगह है देवास ज़िले से कम से कम 400 किलोमीटर की दूरी पर है। और ये आ, जो फूलों की खेती है ये प्रभात पट्टन का खेत है और हमारे जो चरपे जी का खेत है। और ये जो फूल है ये टेनिस बॉल वैरायटी इन्हें कहा जाता है। और इनकी जो उपजाऊपन या इनका जो रेट है मार्केट में बहुत अच्छा मिलता है और इनका जो पौधा है वो टिकाऊपन भी होता है, ऐसा कहते हैं, चाहे आंधी हो बारिश हो उसमें ये नीचे नहीं लेटता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों इस समय हम गेंदा फूल की खेती में आए हुए हैं और ये जो जगह है ये बैतूल ज़िले के मुल्ताई तहसील के प्रभात पट्टन में है। और आप देख सकते हैं ये खेत है और इस खेत में फूलों की खेती करने वाले हमारे किसान भाई है। तो आ, किसान भाई सबसे पहले आ, मैं आपसे आपका नाम जानना चाहूँगा।
मेरा नाम है हरीश चरपे, प्रभात पट्टन, बैतूल जिला।
आ, दोस्तों आपने सुना है आ, किसान भाई ने अपना नाम हरीश चरपे प्रभात पट्टन बताया है। तो सबसे पहले आपको अपना नाम बताने के लिए धन्यवाद।
Thank you.
चूँकि आपने जो फूलों की खेती की है और ये गेंदा फूल है तो ये देखने में प्लस खेती करने में कुछ हट के और कुछ नयापन लगता है।
हाँ।
ठीक है, लेकिन कई किसान भाई ऐसे होते हैं जिनको फूलों की खेती करनी तो होती है लेकिन जानकारी के अभाव में वो खेती कर नहीं पाते हैं, है ना।
नहीं कर पाते।
चूँकि मैं देवास ज़िले का रहने वाला हूँ और मेरे देवास ज़िले की अगर मैं बात करूँ तो जब यहाँ से मैं फ़ोटो खींच के ले जाता हूँ और उनको दिखाता हूँ तो काफ़ी दिलचस्पी के साथ, काफ़ी इंटरेस्ट के साथ फ़ोटो तो देखते हैं और पूछते भी कि ये खेती कैसे करते हैं, इसके बीज कहाँ से मिलते हैं, अगर बीज मिल जाए और हम कर लें तो इसको कहाँ बेचते हैं। तो तमाम जानकारी को लेकर मैं आपसे बातचीत करना चाहूँगा।
हाँ।
चरपे जी, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये गेंदा फूल की खेती यदि कोई करना चाहे तो उसके लिए क्या खेत में बीज लगाना पड़ता है या पहले रोप तैयार करना होता है?
पहले अपने को रोपे के रूप में बीज डालना है। बीज डालना है, बीस से पच्चीस दिन रोपा तैयार करना है और रोपा तैयार करने के बाद में पच्चीस दिन के बाद में उसको शिफ्ट करना है खेतों के अंदर, जो अपना खेत तैयार करके रखा हुआ है, जो भी आपको एक एकड़ लगाना है, आधा एकड़ लगाना है, दो एकड़ लगाना है, उस हिसाब से।
जी। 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 जी।
अब एक एकड़ में कम से कम क्वांटिटी लगेगी उसकी एक हज़ार सीट की।
जी।
एक हज़ार सीट के जो पैकेट आता है उस हिसाब से आपका दस हज़ार सीट का पैकेट लगेगा।
जी जी। जी।
तो आपको एक हज़ार सीट में पैकिंग आता है, आप उसको दस पैकेट में ले सकते हो, नौ पैकेट भी लग सकता है, ग्यारह पैकेट से भी लग सकता है। जो आपका जर्मिनेशन के ऊपर आपका कम ज़्यादा हो सकता है, पर लगभग नौ हज़ार या दस हज़ार पौधा लगना ही है एक एकड़ में।
जी जी जी। जी जी। जी। तो चरपे जी, यदि कोई किसान भाई लगाना चाहें और उसके पास एक एकड़ ज़मीन है तो वो आ, क्या ग्राम से आ, इसका बीज खरीदेगा या फिर उसमें क्वांटिटी इससे कि भाई हमको आठ से दस हज़ार एक एकड़ में लगता है या लगेगा, तो किस प्रकार से अगर वो दुकान पे जाएगा तो क्या बोलना पड़ेगा उन्हें?
वो दुकान पे जाएगा तो उसको ग्राम से न मिल के उसको क्वांटिटी के हिसाब से दानों के रूप में ही एक हज़ार सीट का पैकेट आता है। अभी कंपनियों ने तीन सौ पैकेट, तीन सौ दानों का पैकेट भी कर दिया है, जो छोटे किसान हैं या अपने बगीचों में लगाना है, इसी वजह से उन्होंने पैकिंग छोटी कर दी है।
जी। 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 जी।
आप जैसा चाहे वैसा यूज़ कर सकते, कंपनी के रेट वही रहते हैं तीन सौ पैकेट में, तीन सौ दानों में भी और एक हज़ार दानों में भी।
जी जी। आ, किसान भाई को यदि इसका बीज खरीदना है तो वो कहाँ से खरीद सकता है, कहाँ कहाँ पर अवेलेबल है ये?
ये अपने, ये सभी कंपनी का, सभी का, जैसे एमपी में अपना इंदौर हो गया है, भोपाल हो गया है, बैतूल में बैतूल हो गया है, जैसे आजू बाजू का अपने सभी डिस्ट्रिक्टों में डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं हर कंपनियों के, तो उसके माध्यम से हर दुकान वाला उसको बुला के अवेलेबल करा सकता है किसान।
जी। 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 जी जी। तो एक अच्छी किस्म का या अच्छी क्वालिटी का बीज यदि परचेस करना चाहे तो उसमें मतलब एक एकड़ के लिए कम से कम कितने का उनको रेट में मतलब पड़ जाएगा ये बीज?
अगर जैसे वो ऑनलाइन से बुलाते तो सबसे सस्ता उनको सीट मिलेगा।
जी।
और एक हज़ार दानों की संख्या लगभग कंपनी चौदह सौ से लेकर दो हज़ार तक रखती है।
जी।
अपनी अपनी कंपनी का अपना अपना मार्जिन होता है, उस हिसाब से वो अपना बेच बेचने का तरीका अलग होता है सभी कंपनियों का।
जी जी। चरपे जी अब बीज को ख़रीद कर ले आए हैं तो उसका रोप तैयार करने के लिए आ, मतलब कैसा तैयार कर सकते हैं?
हाँ। पहले उसको गादीदार वाफा बनाना है, उस पर अगर गोबर खाद डालना है और ज़्यादा से ज़्यादा उसमें एक सेंटीमीटर एक इंच के अंदर ही अंदर उसके ऊपर ही ऊपर बीजा डालना है, उसके ऊपर और सड़ा हुआ गोबर का खाद का जो अपना है बनाया हुआ है, एक बोरा दो बोरा जो भी बनाया है, उसके ऊपर हल्का सा बुरबुरा देना है बीज डालने के बाद।
जी। जी। जी जी। जी।
और उसके बाद उस पर ढाक के बोरों के टाटी डाल के उसके ऊपर टाटी डाल के उसके ऊपर पानी की सिंचाई करना है फव्वारे रूप में।
अच्छा अच्छा। आ, आ, ये पानी रोज़ाना सुबह शाम देना होता है क्या?
सुबह शाम देना है बीस दिन।
हाँ बीस दिन।
जैसे ज़मीन को अगर क्वांटिटी लगे कि भाई पानी देना है तो ही देना है, नहीं तो ऐसा ज़रूरत नहीं पड़ती है।
जी।
बारिश के दिनों में वैसे भी ऊपर का पानी आ ही जाता है तो उतना पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती रोपा तैयार करने के लिए।
जी। यानी कि जो रोपा होता है वो बीस से पच्चीस दिन में तैयार हो जाता है।
पच्चीस दिन में तैयार हो जाता लगाने के लायक।
अच्छा जब रोपा तैयार हो गया है और फिर जब वो खेत में लगाने की तैयारी करेगा तो इस दौरान उन्हें क्या क्या ध्यान में रखना चाहिए किसान भाइयों को?
खेतों में अपने जैसे भाई जैसे इसमें जो सावरदही बोलते हैं अपने भाषा में आ, और इंग्लिश भाषा में तो मेरे को नहीं याद नहीं है लेकिन उसके कीड़े के लिए भी अपने को खेत में जैसे क्लोरो क्लोरोपाइरीफास क्लोरो ये डाल के अपने खेती की उस कीड़े से सुरक्षा कर लेना चाहिए पहले लगाने से पहले ताकि वो जड़ों का कतरे नहीं हो जड़ें इल्ली और उसके बाद में वो अपना अपना प्लांट किसी प्रकार से डैमेज नहीं हो।
जी। जी जी। जी। जी जी। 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 करपे जी अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा चूँकि काफ़ी किसान भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे और वो भी लगाने की तैयारी करते हैं लेकिन उनको जानकारी का पूर्णतः अभाव होता है तो वो नहीं कर पाते खेती। तो अब उन्होंने खेत भी तैयार कर लिया तो जब अपना रोपा तैयार हो गया है लगाने के लिए तो हम आ, लाइन से लाइन के बीच में और पौधे से पौधे के बीच में क्या दूरियाँ रखना चाहते हैं मतलब क्या रखना चाहेंगे क्या उचित है रखना?
हाँ। जैसे जिस कंपनी का आप आप एफ़ वन जैसे लेते हो आप एफ़ वन सीट लेते हो तो इसमें कम से कम दूरियाँ लगती है और रिसर्च लेते हैं तो उसमें भी कम से कम लगती है और लेकिन ओ पी सीट अगर अपन वापरते हैं जो अपने हाथ से बनाया हुआ जो सीट होता है तो उसमें दूरियाँ बहुत लगती है और उसका पौधा तीन से चार फीट या पाँच फीट तक ऊँचा जाता है।
जी। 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 जी।
और जो अपन एफ़ वन जो सीट उपयोग करते हैं उसमें हाइट अपनी दो से दो फीट ढाई फीट तक के हाइट जाती है जिसमें किसानों को किसी भी प्रकार से वो खेत के अंदर कोई भी चीज़ करने के लिए तकलीफ़ नहीं जाती है।
जी। जी।
और इसका उत्पादन ओपी सीड से एफ़ वन सीड का उत्पादन बहुत गुना ज़्यादा है।
जी। अभी आपने जो अपने खेत में ये जो वैरायटी लगाई है, ये कौन सी वैरायटी है?
ये अपनी एफ़ वन है नामदेव उमाजी की अथर्वा ऑरेंज का।
जी। आ, ये जो वैरायटी है तो अगर हम इसकी बात करें तो इसमें पौधे से पौधे के बीच में क्या दूरी है और लाइन से लाइन के बीच में क्या दूरी है?
पौधे से पौधे की दूरी है दो फीट और लाइन से लाइन की दूरी है ढाई से तीन फीट। अभी जो लगा है ये तीन फीट की दूरी पे लगा हुआ है।
यानी कि पौधे से पौधे के बीच में हमने को दो फीट की दूरी रखनी है और लाइन से लाइन के बीच में तीन फीट की दूरी रखनी है।
रखना ही है। तीन फीट की तीन फीट भी रख सकते हैं आप, जिसे जो जो वेराइटी अगर वापरते हैं उस हिसाब से आप तीन फीट भी रख सकते हैं, ढाई और तीन ढाई फीट भी रख सकते हैं।
हाँ जी। अब हमने चूँकि प्लांट कर दिया पौधे को और प्रॉपर दूरी पे और लाइन के लाइन के बीच में जो प्रॉपर दूरी उस दूरियों में हमने लगा दिया।
हाँ। हाँ।
अब लगाने के बाद में जब पौधे को हम बड़ा करते हैं या फूल आने के लिए तैयार करते हैं तो उस दौरान हम क्या क्या ध्यान में रखेंगे बातें?
उस दौरान अपने जैसे बारिश का ध्यान रखना है कि भाई जैसे धुंध आती है, जो कोहरा आता है, उससे बहुत सी बीमारी आती है, तो उसके लिए अपने को उसको सुरक्षा देना है।
जी। जी।
सबसे पहले प्लांट शिफ्ट करने के बाद में उसको अपने को ह्यूमिक एसिड का और उसमें सबसे पहले ड्रिंचिंग करना है, उसकी जड़ों को पानी बना कर देना है ह्यूमिक एसिड का, चाहे आप कोई भी कंपनी का लो, और उसको पानी बना के दिए है जड़ों को, तो उसमें आपकी जड़ों की ग्रोथ ज़्यादा प्रमाण में फूटेगी और जैसे आपने जो भी मटेरियल है अपने खेतों का, तो वो पौधों को विकास करने के लिए सुविधा देगा वो।
जी। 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 जी जी। चरपे जी, अब जो रोप है उन्होंने खेत में लगा दिए और प्रॉपर ध्यान में भी रख लिया जो जो सावधानियाँ हैं, जो जो बातें ध्यान में रखना चाहिए। तो अब जो पौधा है ये कितने दिनों के अंदर फूल देना चालू हो जाता है या फूल खिलना इसमें चालू हो जाता है?
जैसे अपन ने पौधा शिफ्ट कर दी है, उसके बाद में अपन ने ह्यूमिक की ड्रिंचिंग कर दी है, उसके बाद में अपन ने उसको एक महीने या सवा महीने के बाद उसको खाद देना है।
जी।
तो अक्सर करके डीएपी खाद अगर उसको दिया जाए तो पौधे को किसी प्रकार से नुकसान नहीं है, और भी रिंग रिंग बना के खाद देना चाहिए उसको।
जी। जी जी।
पौधे की हर पौधे को रिंग बना के खाद दिया जाए, उसको ढक दिया जाए खाद को, और उसके बाद में चार दिन के बाद में उसमें मिट्टी चढ़ा दिया जाए पौधे को, और उसके बाद में उस पौधे को लाइन नालियाँ करके नाली निकाल दिया जाए, तो उसमें आपको बारिश का अधिक से अधिक पानी हो निकासी हो जाती है, पौधों किसी प्रकार से नुकसान नहीं होती है, और किसी प्रकार से पौधा सड़न गलन में नहीं आ पाता, तो वो अपनी एक सेफ्टी हो जाती है उस चीज़ के लिए।
जी। जी जी। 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 जी जी।
और उसके बाद में जैसे इसका पौधे की जो क्षमता है एफ़ वन वेराइटी का जो उत्पादन देने का, तो वो देगा आपको पैंतालीस दिन से फूल उसमें खिलना चालू हो जाएँगी, पैंतालीस से पचास दिन में फूल खिलना चालू हो जाएगी।
जी। जी।
और प्रथम तुड़ाई जो आएगी आपकी, ये साठ पैंसठ या सत्तर दिनों के बीच में आ सकती है, जिसमें अपनी अच्छी फूलों की संख्या अच्छी आ जाती है।
जी जी। चरपे जी, यानी कि प्लांट जब हम पौधा कर देते हैं इसका तो वो 45 दिन के अंदर फूल खिलना या देना चालू हो जाता है उसमें पौधे में और हम 60 दिन के अंदर उसको आवश्यकता अनुसार तोड़ सकते हैं।
हाँ। हो जाता हाँ। अनुसार मार्केटिंग के हिसाब, मार्केट के हिसाब से अपने जो अपने नज़दीकी है, जो क्रेता है, विक्रेता है, उनसे संपर्क करके अपन अपनी तुड़ाई प्रथम अपनी कर सकते हैं साठ पैंसठ दिनों में।
जी। हाँ जी। आ, जब फूलों की हम तोड़ाई करते हैं या तोड़वाते हैं तो इस दौरान क्या कोई विशेष बातों का ध्यान रखते हैं या तोड़ाई से पहले पानी देना नहीं देना या किस तरीके से फूलों को तोड़ना या तोड़वाना वो कोई मतलब तोड़ाई के दौरान ऐसी कोई बातें हैं जिसका ध्यान रखना ज़रूरी है?
तुड़ाई के समय यही है कि अपने पौधे की जो ब्रांचेस है ये क्षति कम हो।
जी। जी।
अगर अपने को जैसे बहुत दिनों तक के इस पौधे को लेके जाना है तो इसकी तुड़ाई के वक्त ब्रांचेस टूटना नहीं चाहिए, उस चीज़ का वो विशेष ध्यान रखना है।
जी। जी जी।
और जितने उसमें ब्रांचेस आएंगे उसमें उतनी ही ज़्यादा फूलों की संख्या बढ़ती जाएगी, घटेगी नहीं बढ़ती जाएगी।
जी जी। तो वो आप प्रैक्टिकली थोड़ा सा तोड़ के बता दीजिए किस तरीके से तोड़ना चाहिए, आ, आप थोड़ा सा कवर करना।
जैसे ये तोड़ना है तो इसको इस टाइप से तोड़ना है और ऐसा पकड़ के खींचोगे तो इसमें पौधा भी टूट के आ सकता है, ज़मीन से निकल सकता है या डंगान भी टूट के अपने पास में आ सकता
जी। जी। जी जी। जी जी। तो देखने वाले मेरे दोस्तों और किसान भाइयों को बताना चाहूँगा कि जैसे हमारे चरपे जी ने बताया, आपको तोड़ते समय या तोड़वाते समय इन बातों का विशेष ध्यान रखना है ताकि जो आपका पौधा है और भी बना रहे और उसके जो फूलों के खिलने की जो क्षमता है आगे और भी बनी रहे।
है। मजदूर
अगर आप जैसे हमारे चरपे जी ने बताया कि आप इस तरीके से खींच के तोड़ोगे तो इससे कहीं ना कहीं पौधे की जो जड़ है वो भी खिंचाएगी और पौधे को उससे नुकसान भी पहुँचेगा।
या डंगान टूट सकती है।
तो आपको इन बातों का विशेष तौर पर ध्यान रखना है। अब इसको जब हमने तोड़ लिया, ठीक है, तो ज़ाहिर सी बात है कि पौधा भी हम तभी लगाएंगे जब इसका कोई ख़ास सीज़न होता है, हमें अच्छा रेट मिलता है।
हाँ। हाँ।
तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, ये पूछना चाहूँगा कि गेंदा फूल को लगाने का सबसे उत्तम समय या सीज़न कौन सा माना जाता है जिसमें फूल भी अच्छे खिले, फसल भी अच्छी रहे, प्लस किसान को भाव भी उसको अच्छा मिले?
और सबसे अच्छा जो सीज़न है, तीनों सीज़नों में से सबसे अच्छा सीज़न है खरीफ का सीज़न, जो जून से चालू होता है अपना।
जी।
और जून से चालू होने के बाद में हिंदू धर्म में अपना त्यौहार भी चालू हो जाते हैं।
जी।
और लगभग लगभग वही से जून के माह से लगभग सभी धर्मों में थोड़े थोड़े छोटे छोटे त्यौहार बढ़ते चले जाते हैं।
जी।
तो जो हिंदू धर्म का जो पहला जो त्यौहार आता है गुरु पूर्णिमा में, तो गुरु पूर्णिमा में सभी जगहों में सबसे ज़्यादा फूल की व्यवस्था लगती है सभी मंदिरों में घाटों पे तो जिसमें फूलों की सेलिंग उस वक्त भी बढ़ती है।
जी। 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 जी जी। जी।
और फिर उसके बाद में हर पंद्रह दिन आठ दिन में हिंदू धर्म में त्यौहार होते ही है।
जी जी।
और जो बड़े त्यौहार है उसमें सबसे बड़ी क्वांटिटी बढ़ती है गणेश जी की इसमें।
जी। जी।
और फिर उसके बाद नवरात्र में नौ नवमियों में नौ दिन में।
जी।
उसके बाद में अपने दीपावली में।
जी।
ये तो तीन मेन त्यौहार है। और उसमें और भी जैसे भी क्रिसमस आ गया मुस्लिम धर्म का और भी त्यौहार आ गए उसमें भी फूलों की व्यवस्था लगती है लोगों को।
जी जी। जी।
तो आजकल रंग और गुलाल सब बंद हो गए फूलों की व्यवस्था के हिसाब से रंग पर्यावरण के हिसाब से फूलों की आ, सभी चाहते हैं और किसी प्रकार से किसी प्रकार से पर्यावरण में दूषित वातावरण नहीं होता है।
जी जी। जी जी जी।
और किसी को किसी प्रकार से हानि भी नहीं होती।
जी।
फूलों का अगर किसी को हार पहनाया जाए किलो की पंखुड़ियाँ किसी के ऊपर डाली जाए तो ये पर्यावरण का भी एक विशेष ध्यान के तहत फूलों का महत्व बढ़ गया है।
जी। जी जी जी। यानी कि इसमें कोई केमिकल रिएक्शन भी नहीं है और एक इससे वातावरण भी शुद्ध और साफ बना रहता है।
केमिकल रिएक्शन।
चरपे जी, एक प्रश्न और आपसे मैं पूछना चाहूँगा। चूँकि ये जो आपने सीज़न बताया जिसमें इन फूलों की अच्छी मतलब कि आ, मांग होती है, अच्छा भाव होता है, तो इसके लिए किसान भाई कब इसको आ, रोप तैयार करने के बाद लगाना शुरू कर दे?
ये अपने जैसे अधिक से अधिक अपना एक देखना चाहिए कि हिंदू धर्म का त्यौहार पहले सबसे पहले दीपावली।
जी।
दीपावली कब आती है उसके सौ दिन रिटर्न पीछे आना चाहिए।
सौ दिन पीछे, यानी कि आज लगाते तो सौ दिन पहले बाद में अपन जोड़ के देख ले कि उस समय कौन से त्योहार आ रहा है।
पीछे सौ दिन सौ दिन पीछे। हाँ तो रो तो रोपा जो रोपे की तैयारी है वो सौ दिन से बीस दिन बीस दिन में तैयार हो जाता है।
जी।
अपने को दस दिन उसको शिफ्टिंग करने के लिए मिलता है तो आपके तीस दिन निकल गए।
जी। जी।
उसके बाद बचते अपने को सत्तर दिन। सत्तर दिन में आपका त्यौहार फिक्स आ जाता है अगर दीपावली का लेना है।
जी। जी जी। आ, इसमें आ, जैसे कि आपने बताया कि ये आ, आ, जो त्यौहार जैसे गणेश जी हो गया, नवरात्रि हो गई या दिवाली हो गई, इस दौरान लगा सकते हैं, तो ये बारिश के दौरान आती है फसल।
और
और वैसे यदि कोई ठंड में इसकी फसल लेना चाहे या गर्मी में लेना चाहे तो उसके लिए क्या इसके लिए अलग किस्म के बीज आते हैं या अलग इसकी वैरायटी आती है?
हाँ तीनों तीनों सीज़न के अलग अलग किस्में आती है।
अच्छा, तो इस तीन तीनों सीजन की अलग अलग किस्मों में जो सबसे ज़्यादा मुनाफा देने वाली फसल कौन से सीजन में मतलब होती है?
खरीफ के सीज़न खरीफ के सीज़न में क्योंकि खरीफ के सीज़नों में ही सबसे ज़्यादा उसमें डिमांड होती है और उसी में त्यौहार सबसे ज़्यादा हिंदू धर्मों के आते हैं। और लगे फिर उसके बाद में जैसे अपना अप्रैल से लेकर शादियों के सीज़न आता है तो शादियों के सीज़न से लेकर अपना मई जून तक के अपन उसमें भी अच्छा मुनाफा मिलता है किसानों को।
जी। जी। जी जी।
अब जिस किसान के पास पानी हो वो मई जून के गर्मी की समर की फसल ले सकता है गेंदे की भी और उसको उस हिसाब से उसको अच्छा मुनाफा हो सकता है।
जी। जी।
यानी कि अगर आपको सबसे बेस्ट इसका भाव लेना है या मुनाफा कमाना है तो आप बारिश के सीज़न में ही लगाएँ।
जाए। हाँ, बारिश के दोनों सीज़न, गर्मी में भी, समर में भी जा सकते हैं और खरीफ के सीज़न में भी जा सकते हैं बारिश में।
जी। जी जी।
ठंडी के सीज़नों में थोड़ा रेट कम रहता है क्योंकि सभी वेराइटियों के फूलों की संख्या बढ़ जाती है।
जी।
गुलाब हो गया, चमेली हो गया, चंपा हो गया, सारी चीज़ों की जैसे फ़सलें अधिक आना चालू हो जाती है मार्केट के अंदर।
जी जी। चरपे जी, जैसे कि पौधा हमने लगा दिया और 45 दिन के अंदर इसके फूल खिलना चालू हो गए हैं, लेकिन इस दौरान पानी यदि किसान भाई देना चाहे तो कितनी बार दे सकता है और पानी देते समय क्या ध्यान रखे?
पानी देने वक्त जैसे पानी की क्वांटिटी अगर जैसे पानी अगर ज़मीन लग रही है, पानी सूख रहा है, पौधा सूख रहा है तो ही पानी देने का।
जी। जी।
ये तो बारिश के दिनों में प्राकृतिक रूप से अधिक से अधिक से अधिक बारिश हो जाती है, जिसमें पानी की संख्या अब देने के लिए अपने को कम ही मात्रा लगती है।
जी। जी जी।
अधिकतर अक्टूबर नवंबर के माह में ही पानी की ज़रूरत पड़ती है पौधों को।
जी जी। अब आते हैं जब हमने इतनी मेहनत कर ली है और फूलों की खेती के साथ साथ हमारे फूलों की पैदावार भी हमने उत्पन्न कर ली, हमारे खेत में फूल खिल गए। अब बात आती है इसके मार्केटिंग की, तो अगर हम मंडी भाव की बात करें तो मंडी में कम से कम ये आ, क्या किलो में बिकता है और ज़्यादा से ज़्यादा जब सीज़न होता है तो क्या किलो बिकता है?
कम से कम बीस रुपया बिकता ही है मंडी में थोक में, और सीजन रहा तो चालीस रुपये, पचास रुपये, साठ रुपये तक रेट मिलता ही है थोक के रेट में भी।
जी। जी। जी जी। चूँकि इस समय हम बैतूल ज़िले के मुल्ताई तहसील के प्रभात पट्टन ब्लॉक में हैं, तो यदि आप इन फूलों को अगर मंडी में ले जाते हैं तो आप कौन सी मंडी में ले जाना उचित समझते हैं या कौन सी मंडी में आपको सही इसका दाम मिलता है?
जैसे भोपाल मंडी हो गया, जबलपुर मंडी हो गया और और इंदौर मंडी हो गया, उज्जैन मंडी हो गया।
जी। जी। जी जी।
तो जहाँ धार्मिक स्थलों का अधिक एरिया हो उसी एरिया में फूलों की डिमांड भी अधिक होगी।
जी जी।
अपनी नर्मदा होशंगाबाद का नर्मदा घाटी हो गई तो वो भी एक प्रसिद्ध है अपने एमपी के लिए, अपने करीबी एरिया क्षेत्र के लिए।
जी। जी।
और उज्जैन जो है महाकाल की नगरी, जिसमें फूलों की संख्या बारह ही महीने बनी हुई रहती है।
जी। जी जी, बराबर बराबर।
तो ऐसे स्थानों पे अपने फूलों की उचित दाम मिलेगा, किसान किसी भी प्रकार से घाटा नहीं निकलेगा।
जी। चरपे जी, आ, एक एकड़ की जो आपने बात की जिसमें आठ हज़ार से दस हज़ार पौधे इसके लगते हैं, ठीक है, तो एक एकड़ में इसका एक सीज़न का जो खर्चा है वो अधिकतम यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कितना आ, आता है या हो सकता है?
हाँ। ये एक एकड़ का खर्चा लगभग लगभग तीस से पैंतीस हज़ार रुपये खर्चा हो सकता है।
और तीस से पैंतीस हज़ार में आप आ, फसल लगा सकते हैं।
लगा सकते हैं एक एकड़ में।
अच्छा, ठीक है। जब इसकी फसल जो आप तोड़ते हैं या बेचते हैं तो लगभग लगभग कितने कुंटल में पैदावार इसकी होती है जो आपने अभी ये जो किस्म लगाई है इसकी?
ये हम दो दो बार ही तुड़ाई करते हैं, एक दसरा और एक दीपावली को।
जी।
दोनों तुड़ाई करते हैं तो लगभग लगभग हमारे पास दो तुड़ाई का माल निकलता है, लगभग लगभग सत्तर से अस्सी कुंटल माल निकलता है एक एकड़ से।
सत्तर से अस्सी क्विंटल।
क्विंटल।
जी। तो उसमें फिर अगर सत्तर से अस्सी क्विंटल आपने बेचा है तो इसमें मोटे तौर पर जो शुद्ध मुनाफा या प्योर प्रॉफिट जो होता है किसान को वो लगभग लगभग कितना हो सकता है या होता है?
उसमें लगभग लगभग एक लाख सवा लाख करीब लगभग शुद्ध बेनिफिट अपना निकल आता है।
आ, जी। आ, एक आखिरी प्रश्न आपसे मैं और जानना चाहूँगा क्योंकि कई वीडियो मैंने भी देखे हैं और कई किसान भाइयों से बात की तो वो ये कहते हैं कि जिस प्रकार से हम चना बोते हैं या लगाते हैं तो वो ज़्यादा फल है इसके लिए वो उसको तोड़ देते हैं ऊपर से उसका जो पत्तियाँ होती है या जो तना होता है नाजुक।
हाँ।
तो क्या इस प्रकार से ये जो गेंदा फूल इसमें भी तोड़ा जा सकता है या तोड़ते हैं क्या?
नहीं, इसमें ये जो एफ़ वन वेराइटी है इसमें तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो खुद ही उतना हाइट का होता है और जो ओपी सीट होता है उसको अपने को काटना पड़ता है और रिसर्च जो सीट होता है उसको भी काटना पड़ता है।
जी। जी।
वो सीट हाइट लेते हैं, तीन फीट से ऊपर ही ऊपर होता है पौधा।
जी।
और ये जो एफ़ वन आया है तो एफ़ वन में आपकी दो से ढाई फीट ऊंचाई रहती है और खुद ही ब्रांच बन जाती है उसमें।
जी।
इतनी ब्रांचेस बगैर तोड़े बगैर की कुछ किए ही इतनी ब्रांचेस आ जाती है।
जी जी। आ, किसान भाई और मेरे प्यारे मित्रों आपको इन बातों का विशेष ध्यान रखना है क्योंकि ये जो एफ वन वैरायटी है तो इसमें आपको पिंचिंग नहीं करना, यानी कि जब पौधा बड़ा होता है तो उसकी ब्रांच को और फुलाने के लिए आपको तोड़ना नहीं है क्योंकि ये अपने आप में ही कम हाइट का है और अपने आप में उतना फूल आपको देगा। तो जो ऊँचे किस्म के जो फूल होते हैं उसमें आपको पिंचिंग करनी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांच आए और ज़्यादा से ज़्यादा फूल खिले उसमें। चरपे चरपे जी एक बात और मैं आपसे जानना चाहूँगा। ये जो ज़्यादा हाइट वाले जो फूल पौधे होते हैं गेंदा के तो वो क्या अलग वैरायटी है क्या, या किस किस नाम से उनको और भी जानते हैं?
हाँ। वो जैसे पूसा नारंगी है, पूसा येलो है, दोनों तीनों वेराइटी है उसमें पूसा के इसमें भी।
जी।
तो जो गवर्नमेंट की दी हुई है वेराइटी है पूसा के अंतर्गत, तो उसमें वो भी लगा चुका हूँ।
जी।
लेकिन अधिक बाढ़ बड़ी होने की वजह से क्या है, बारिश अधिक हो गई तो वो पौधा अपना खुद संतुलन नहीं बना पाता है, तो वो क्या है पौधा पूरी की पूरी बाड़ी गिर जाती है और गिरने की वजह से ज़मीन पे जब गिरती है तो पूरे फूल फूल जो है मिट्टी में लग जाते हैं, मिट्टी में लगा हुआ फूल पूरा ख़राब हो जाता है, जिससे वो नुकसान ही लेना पड़ता है।
जी। जी। जी जी। जी।
अब इससे इस कम हाइट के वजह से, पौधे की वजह से किसी भी प्रकार से हवा, बारिश, धुंध जो भी आए उस वजह से पौधा गिरता नहीं है और जिस वजह से अपनी एक बचत हो जाती है कि जो अपना लास होना है वो नहीं हो, नहीं के बराबर होता है।
जी जी।
आ, इसमें आपने जो ओवरऑल अभी तक जो जानकारी दी है तो इनमें जैसे आ, कुछ यूट्यूब वीडियो पे या कुछ जैसे ऑनलाइन अगर हम सर्च करते हैं तो अफ्रीकन मैरीगोल्ड और कलकत्ता तो ये कोई अलग है या इन्हीं में से कोई वैरायटी है?
नहीं, उन्हीं के क्रॉस किए हुए अफ्रीकन मैरीगोल्ड अलग होता है और कलकत्ता कटिंग अलग होता है।
जी।
और कलकत्ता कटिंग का भी हाइट छोटा ही आता है, लेकिन उसका फूल बहुत गठीला होता है और मालाओं के लिए, हार वालों के लिए पहली प्रथम प्राथमिकता उसी को मिली जाती है।
जी। आ,
और ये अपने त्योहारों के हिसाब से इस वैरायटी को प्राथमिकता मिली जाती है।
जी। आ, इसमें आ, जो गेंदा फूल है इसमें कितने प्रकार के अलग अलग कलर के बीज आते हैं?
ये कलर लगभग लगभग छः सात कलरों का कलर आते हैं गेंदे के अंदर भी।
जी। तो इनमें से जो ज़्यादातर डिमांड होती है ज़्यादातर जिन कलर की मांग होती है तो वो कौन कौन से कलर के फूल है या बीज हैं?
उस कलर में एक कथिया कलर का होता है और एक सेंदरी कलर का, नारंगी कलर जिसको बोलते हैं, और एक पीला कलर का होता है जिसमें अपन मराठी में अपन पीताम्बरी करके भी आता है पी, पीले कलर में।
कतिया। जी। जी। जी जी।
तो तीन वैरायटी और जो प्रचलित वैरायटी है ये नारंगी प्लस पीला, ये दोनों वैरायटी फ़ेमस ज़्यादा है।
जी। जी। जी जी। आ, दोस्तों जो ज़्यादातर गेंदा फूल में जो कलर की मांग होती है तो एक तो आप देख रही है ऑरेंज जिसको नारंगी भी कहते हैं और दूसरा देख रहे हैं आप येलो येलो मीन्स पीला।
पीला।
पीला आप देख सकते हैं पीछे विजय भी आप दिखाइए। और साथ में एक एक कलर और बताया आपने कतिया वो कलर कौन सा कहलाएगा?
वो गहरा रे, रेड आता है।
जी जी। यानी कि दोस्तों वो जो कलर है वो रेडिश ब्राउन यानी गहरा लाल जो कि आपने देखा होगा। और तो मेरे प्यारे किसान भाइयों और साथियों आपने गेंदा फूल की खेती से संबंधित पूरी जानकारी सुनी और ये हमारे किसान भाई हैं चरपे जी। तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इनके नंबर भी नीचे दे दूँगा। आपको इन फूलों से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी रोप तैयार करने से लेकर लगाने तक का कितनी डिस्टेंस दूरियाँ रखनी है, प्लस इनकी हम मार्केट वैल्यू कैसे अच्छा लाभ कमा सकते हैं, मुनाफा कमा सकते हैं, कहाँ कहाँ बेच सकते हैं, इनकी क्या वैरायटी है, कौन कौन सी खाद या कौन कौन सा दवाई हम इसमें डालते हैं। तो तमाम जानकारियों को लेकर आपको किसी भी प्रकार का संकोच हो या कोई ऐसी परेशानी होती है या आपके मन में कोई सवाल हो तो आप चरपे जी से निश्चित तौर पर पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको इनका नंबर मिल जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही शानदार हमारे चरपे जी ने बहुत ही शानदार जानकारी दी है और निश्चित तौर पर आपको ये जानकारी कहीं ना कहीं आपके जीवन में आपके kheti kisani से जुड़ी दिनचर्या में काम में आएगी। तो चरपे जी आपने हमारे तमाम दर्शकों को और किसान भाइयों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी है, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
और किसान भाइयों, मैं आपको कहना चाहूँगा, चूँकि एक एकड़ में आप जब इसको लगाते हैं तो इसका जो अधिकतम खर्चा है तीस से पैंतीस हज़ार रुपये का है। तो आप अपनी जो परंपरागत खेती होती है या फसल होती है उसको छोड़कर फूलों की खेती भी कर सकते हैं। इसमें आपको ज़्यादा मेहनत नहीं है, ज़्यादा खर्चा नहीं है। बस ख़ास तौर पर आपको सीज़न का ध्यान रखना है कि कब तीज त्यौहार का सीज़न पड़ता है, उसके सौ दिन पहले से आप रोपना चालू कर दें। और साथ ही आपको खेतों की खूबसूरती भी बढ़ाएंगे, प्लस आपको इनकम भी अच्छे से देंगे। तो आप अगर लगाना चाहें तो ये गेंदा फूल की खेती कर सकते हैं, लगा सकते हैं। इसमें जो परंपरागत खेती या फसल होती है उससे आपको कहीं गुना ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। दोस्तों, आप देख रखे हैं, देख सकते हैं अभी मेरे साथ हमारे आ, किसान भाई जो हैं चरपे जी, उन्हीं के सुपुत्र हैं। मित्र, मैं आपका शुभ नाम जानना चाहूँगा।
हर्ष चरपे।
हर्ष जी, नाम बताने के लिए धन्यवाद। आप अभी kheti kisani से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं या ऐसी कोई शिक्षा ले रहे हैं क्या?
जी सर, मैं बीएससी एग्रीकल्चर कर रहा हूँ भोपाल से।
अच्छा, आप बीएससी एग्रीकल्चर कर रहे हैं और पिताजी इतनी शानदार खेती करते हैं जो परंपरागत खेती से या फसलों से अलग हट के हैं, तो निश्चित तौर पर इसका फ़ायदा पिताजी को मिलेगा। मित्र हर्ष, आप चूँकि बीएससी एग्रीकल्चर कर रहे हैं भोपाल से, अभी बीएससी सेकेंड ईयर है आपका, और जैसे ही आपकी जब डिग्री कंप्लीट होती है तो हमारे तमाम किसान भाइयों के लिए आप कुछ ऐसा कार्य या ऐसा कुछ प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाहेंगे जिससे कि तमाम किसान भाइयों को भी इसका फ़ायदा मिले। साथ ही आपका जो फैमिली बैकग्राउंड, ख़ास तौर पर आपके पिताजी kheti kisani से जुड़े हुए हैं और वो परंपरागत खेती से हट के कुछ अलग उन्नत खेती करते हैं और दिखने में भी प्लस मुनाफे में भी उनको काफ़ी फ़ायदा मिलता है जो कि आम किसान नहीं कर पाता है। तो ऐसा आप क्या करेंगे कि सभी किसान भाइयों को, अपना फैमिली बैकग्राउंड या अपने पिताजी को तो उसका फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा, प्लस जो आम किसान है उनको भी इसका भरपूर फ़ायदा मिलेगा।
जी सर, मैं अपनी डिग्री कंप्लीट होने के बाद जो हमारे जो गाँव होते हैं, छोटे ग्रामीण एरिया होते हैं, यहाँ के किसान उतने पढ़े लिखे या उतने वो नहीं होते सक्षम खेती करने में तो मैं अपनी डिग्री होने के बाद जो मैं तकनीकी चीज़ सीख के आऊँगा या जो भी ज्ञान मतलब नई नई टेक्निक या नई नई जो खेती के बारे में चीज़ें हैं वो सीख के आऊँगा और वो सभी किसान मित्रों को, अपने फैमिली मेम्बर, अपने गाँव, अपने दोस्त, इन सब में बताऊँगा कि ऐसी नई नई टेक्निक से या ऐसी नई नई वेराइटी लगा के आप काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं या कम लागत में अच्छा मुनाफा और अच्छी फसल ले सकते हैं।
जी। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी जी। जी जी। आ, दोस्तों, ये हमारे हर्ष जी है, इन्होंने बताया है कि जैसे इनकी डिग्री कंप्लीट होती है तो ये अपनी जो टेक्नोलॉजी है, अपनी जो एक जो रिसर्च होती है उसको इम्प्लीमेंट ग्राउंड लेवल पर करना चाहते हैं, जिससे कि आम किसान भाइयों को भी उसका फ़ायदा मिल सके। क्योंकि इस प्रकार की जो जानकारी है वो हर किसान को या एक आम किसान को नहीं हो पाती, जिसके कारण वो इसकी खेती तो करना चाहता है लेकिन जानकारी के अभाव में नहीं कर पाता है कि हम इसका बीज कहाँ से लें या कौन सा बीज अच्छा रहेगा, प्लस इसमें कौन कौन सी दवाई हम स्प्रे करें, प्लस और कौन कौन सी बातों का ध्यान रखें। तो निश्चित तौर पर जो हमारे हर्ष भाई है, इनकी जो जानकारी है, इनका जो प्लान है, इनका जो रिसर्च है, इनकी जो टेक्नोलॉजी है, सभी किसान भाइयों के लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो हर्ष जी, आपने जो अपनी जो सोच है, अपनी जो योजना है, इसके लिए जो किसान भाई देख रहे हैं उनको निश्चित तौर पर फ़ायदा तो होगा ही होगा। और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.
आ, दोस्तों ओवरऑल इसका रोप तैयार करने से लेकर लगाने, तोड़ने और मंडी में बेचने तक की जानकारी आप लोग प्राप्त कर चुके हैं, आपको मिल चुकी है। अब हम इस खेत का जो सुंदरता है, जो व्यू है, वो आपको दिखाते हैं, तो आप बने रहिए हमारे साथ। और आपको भी बताना चाहूँगा कि आप भी इनको देखकर इनसे पूरी जानकारी ले सकते हैं, प्लस इसकी जो गेंदा फूल की खेती कर सकते हैं, निश्चित तौर पर आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी, मुनाफे युक्त रहेगी। और देख सकते हैं इनके हाथों में कितने शानदार फूल है, जो कि ये ये जो है ऑरेंज कलर के हैं, नारंगी कलर के हैं। और दोस्तों फूलों की खेती तो हम सबको कितनी मनमोहक लगती है, बहुत ही आकर्षक लुभावनी लगती है और बहुत ही अच्छा व्यू है।
यहाँ आने के बाद मन एक प्रसन्न हो जाता है और ऐसा लगता है कि हमें भी इसकी खेती करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग kheti kisani से इतना वाकिफ़ नहीं है, इतनी जानकारी नहीं है। लेकिन अभी हमने हमारे चरपे जी से पूछी है जानकारी तो उसके आधार पर लगा कि हमें भी ये खेती करनी चाहिए, क्योंकि इसमें जो इन्वेस्टमेंट है वो कम है और इसमें मुनाफा कहीं गुना ज़्यादा है। जैसा कि प्रति एकड़ पर आप तीस से पैंतीस हज़ार रुपये खर्च करेंगे और आप एक से सवा लाख का शुद्ध मुनाफा पाएंगे। और साथ में आपके खेतों की सुंदरता, एक जो उद्यानिकी होती है, जो बागवानी होती है, उस टाइप में आपके खेतों की सुंदरता भी बढ़ेगी। प्लस आपकी एक अलग पहचान होगी कि आप आम किसानों से अलग खेती कर रहे हैं, उन्नत खेती कर रहे हैं और कुछ टेक्नोलॉजी का उपयोग कर रहे हैं। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों ये ओवरऑल जानकारी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। और साथ ही हमारे जो खेत आप देख रहे हैं ये भी काफ़ी अच्छा और लुभावना लग रहा होगा। विजय भी आप थोड़ा सा पीछे इधर पूरा घुमा के दिखा दीजिए हमारे दर्शक गणों को।